प्रेंस कैसे हैं आप लोग और आज हम लोग जो है exercise 22 पढ़ेंगे जो की Oxford Junior English Translation का है और इस exercise में आप लोगों को हिंदी में convert करना है जो भी आपको English में sentence दिया गया है और से यानिकि translate into Hindi करना है ठीक है तो चलिए शुरू करते हैं और यह जो है exercise 21 से related है तो जाकर कि उसे जरू भी ready अब देखिए normally अगर हम देखें तो ही के साथ हम विल का परियोग करता है बट यहां पर सेल का परियोग किया गया है इसका मतलब है कि यानिकि अवस्य लगा हुआ है क्या ही का क्या होगा वह होगा और अवस्य लगाना है वह ठीक है अवस्य अब जो हमारा object है वो हुआ है तो इसका मतलब है दागेगी यानिकि वह अवस्य तयार रहेगा रहेगा तो देखा आपने चलिए आगे देखते हैं अगे कि दे सेल भी present दे के साथ भी हम normally देखे तो विल लगता है बट यहां पर सेल लगा हुआ है इसका मतलब यहां पर भी अवस्य का यूज यानिकी उपस्थित और वे लोग अब यह से उपस्थित रहेंगे डाइरिक्ट है रहेंगे चलिए अगे देखते हैं आगे कि यूज वह ज्याल भी इन लॉस्यू सैल हिन लास। यानिकि यू पहले तो यानिकी तुम है तुम तुम तो है अब गय है अमने लिखा यू का तुम, ठीक है, तुम, सेल लगा हूय, यानिकि, उयू के साथ भी, अगर नोर्मली देखे, तो विल लगता है, बट यहाँ पर सेल लगा हूय, तो ईसके साथ भी, हम अवस्य लगाईंगे, लिखेंगे तुम अवस्य अब देखिए इन लॉस घाटे में तुम अवस्य घाटे में रहोगे सिंपल है चलिए अगे है कि यू सेल भी टुबल्ड ठीक है यू यानि कि तुम और यू के साथ यहाँ पर भी देखिए सेल लगावेज आणि कि अवस्य ठीक है अब काज़र कि जो हमारा उबजेक्ट है टू बुल्ड यानि कि परिशान क्या लिखेंगे तुम परिशान अब कि तुम अवस्य परिशान रहोगे ठीक है झालिए आगे काज़र कि V will be reach we will be reach यहाँ पर भी दिखिए we का मतलब हो क्या हम लोग हम लोग ठीक है will यानि कि यहाँ पर जो है will लगा हुआ है इसका मतलब है कि we के साथ तो normally में cell लगता है बट यहाँ पर will लगा हुआ है यानि कि अवस्य लगेगा है यह लगेगा क्या लखेंगे हम लोग अवस्य रीच यानि कि धनी sorry यहाँ पर हमने गलत लिखा धनी ठीक है क्या लखेंगे हम देखिए कि हम लोग अवस्य धनी बनेंगे ठीक है ठीक है friends तो आप लोग देख रहे हुँ किस तरह हम बना रहे है इससी तरह से आप लोगों को भी बनाना है आगे देखिए I will be great I will be great I के साथ भी sell लगता बट यहाँ पर will लगा हुआ है कि हम क्या लखेंगे मैं अवस्य मैं अवस्य अवस्य महान बनूंगा महान बनूंगा चलिए आगे है इसी तरह से कि I will be ready I यानि कि मैं और फिर अवस्य लगाना है क्योंकि यहाँ पर will लगा हुआ है क्या लखेंगे मैं अवस्य ready लखेंगे मैं अवस्य तयार रहूंगा ठीक है ऐसा ही होगा रहूंगा चलिए आगे है कि He shall be present ठीक है तो चलिए हम इसी बनाते देखिए He के साथ हम यहाँ पर अवस्य लगाओ इसका मतलब है क्या लखाओ क्या लखेंगे वे अवस्य वे अवस्य परजिंट यानि के उपस्थित देखिए हमने क्या लखा वे अवस्य उपस्थित रहेगा ठीक है अगर हम गागेगी लग रहा है इसका मतलब आप लोग समझ रहे होंगे चलिए आगे के सेल आई बी टैल सेल आई बी टैल अब देखिए आई के साथ तो सेल लगता है नोर्मली यहाँ पर हम क्या लिखेंगे क्या सेल आई के पहले लगा है तो हम लिखेंगे क्या और जो हमारा सब्जेक्ट है वो लिखेंगे क्या मैं ठीक लंबा लंबा देखिए क्या लिखा हमने क्या मैं लंबा रहूंगा क्या मैं लंबा रहूंगा चलिए तो यहाँ पर हम लिख देंगे, क्या मैं लंबा रहूंगा चलिती आगे देखते हैं, आगे हैं फ्रेंज की, वाज आई टेल, तो वाज यानी की क्या ठीक है, और क्या मैं लंबा ठीक है टेल मतलब लंबा और था वाज लगावे इसका मतलब है था ठीक है अगे इसी तरह से की एम आई टेल, एम आई टेल, ठीक है फ्रेंज, यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, एम यानि कि क्या, ठीक है क्या, और आई का मतलब मैं हो गया, और टेल मतलब लंबा, क्या मैं लंबा, हुं, बहुत ही सिंपल तरीके से, हम लोग बना रहे, अगे कि I sell not be rich, I sell, यानि कि I मतलब हो है, मैं धनी, पहले तो आपको यह जो है, यह लिखेना होगा, क्या लिखेंगे, मैं धनी, नहीं, ठीक है, मैं धनी, या मैं धनी, नहीं, ठीक है, रहूंगा, या मैं अमीर नहीं रहूंगा, ठीक है, चलिए, आगे हैं फ्रेंज कि I was not rich, मैं, मैं, ठीक है, अब लिखेंगे मैं अब फिर धनी लिखेंगे या अमीर भी लिख सकती हूँ आप मैं धनी नहीं था वो आज लगा हुआ है आगे कि I am not reach ठीक है मैं धनी नहीं हूँ ठीक है फिरेंस आगे कि I shall be happy I shall be happy यानि कि मैं खुष रहूंगा मैं खुष रहूंगा ठीक है आगे कि I was happy मैं खुष था मैं खुष था और आगे है last में कि I am happy नहीं कि मैं खुष हूं तो फ्रेंस आप लोगों ने एक चीज गैस क्या होगा कि आप लोग जाए exercise 21 को ही उल्टा करके यहाँ पर हिंदी दिया गया है इंगलिस को हिंदी बनाने के लिए तो आप लोगों को यह वीडियो कैसा लगा अगर आपको पढ़ने में मज़ा आए तो इस वीडियो को कोंटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा और आप लोग उस वीडियो को देख पाएंगे चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में तो हमारा जो है सैल और विल का जो चप्टर था यहीं पर ही खतम होता है ऑक्सपोर जूनियर में और अगले जो exercise आने वाले हैं यानि की किल्सका है तो आप लोग वो पर ना तो अगले ही वीडियो जरूर देखना थेंक्यू सो मच यहां तक वीडियो देखने के लिए धन्यवाद